भारते टीम ने तलास लिया है जस्परित मुम्रा का भी बाप दोस्तों इस खिलारी ने 5 गैनों पे चटका दिये हैं लगातार 5 विकेट और 27 मैचों में चटका चुका है 100 विकेट दोस्तों अभी देखना चाहतो इस गैनदवाज ने कैसे लिये 5 गैनों पे लगातार 5 विकेट इस वीडियो को एक लाइक करिए चेनल को सस्क्राइब करिए बाल आकन दवाएए और यूटिफिकेशन पे क्लिक करना बुल को ना भूले हैं दोस्तों इस समय इंडिया के टेम दोबई में है एसिया कप के मुकाबले खेलने में व्यास्ता है मार दोस्तों अब पाकिस्तान के खिलाब 4 तारिक को भारते टेम को मुकाबला खेलना है मगर उससे पहले भारते टेम को एक नया खिलाडी मिल चुका है और यह खिलाडी जस्प्रिद मुम्रा का भी बाप निकल सकता है क्योंकि इस खिलाडी ने निजलाइड एक के खिलाब खतरना गैंदवाजी की दरासल मैं आपको बता दूँ इंडिया ए और निजलाइड एक के बीच में एक मुकाबला चल रहा है जिसमें निजलाइड के कफ्तान ने पहले टोज जीत कर बल्ले वाजी करने का फैसला किया जिसमें निजलाइड की टीम ने 400 रंग का टार्गेट दे दिया भारत टीम को पहले वल्ले वाजी करते हुए जिसमें जो काटर ने निजलाइड की ओर से 197 रंटोग दिये 305 गेनों में 26 चोके 3 गगन चुम्मी 6 के की मदद से इंडिया एक ही ओर से खतरना गैंदवाजी की मुकेश कुमार ने दोस्तो मुकेश कुमार ने महस 23 सोवर में केवल 6 रंग खर्च करने के वाद 5 गेनों पे 5 विकेश चटका दिये दोस्तों इस खिलाडी की बाहर तरिट्री में एंट्री होने चाहिए नहीं कमेट वोक्स में लेकर आप बोड़ को ना भूले हैं